Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, डबल ए ट्रिपल सी द्वारा counselling AYUSH के लिए 15 परसेंट ऑल इंडिया कोटा के लिए करवाई जाती है, तो उसका शेड्यूल अभी जारी हो गया है। ये इसकी वेबसाइट पर तो अभी शेड्यूल नहीं डाला है, लेकिन AYUSH की वेबसाइट पर ऑल इंडिया 15 परसेंट कोटा के लिए और फिर इसमें जो स्टेट कोटा के लिए counselling होनी है AYUSH की, उसका शेड्यूल जारी कर दिया गया है। इसकी वेबसाइट हम main dot ayush dot G O V dot in पर जैसे ही visit करते हैं तो न्यूज़ बुलेटिन में इस प्रकार का डाउनलोड हमें मिल जाता है। तो इसको आप देख सकते हैं यहाँ पर। इसमें जो ऑल इंडिया की फर्स्ट राउंड की counselling होनी है डबल ए ट्रिपल सी द्वारा, ये फर्स्ट राउंड की counselling twenty six नवंबर 2020 से स्टार्ट होकर फोर्थ दिसंबर 2020 तक इसके रजिस्ट्रेशन वगैरह होंगे। इसमें स्टेट की इसके साथ साथ चलेगी, फाइव दिसंबर से लेके फोर्टीन दिसंबर 2020 तक होगी। मैं आपको यहाँ बता दूं कि AYUSH के लिए काफ़ी स्टेट्स ने अपने स्टेट कोटा के लिए रजिस्ट्रेशन करवा लिए हैं। कुछ कुछ स्टेट ऐसे हैं जिन्होंने अभी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट नहीं किए हैं, लेकिन चॉइस फिलिंग वगैरह अभी हुई नहीं है स्टेट में। तो ये जो शेड्यूल दिया गया है ये ऑल इंडिया कोटा और स्टेट दोनों के लिए है। इसमें last date of joining first round के लिए होगी ऑल इंडिया कोटा के लिए ट्वेल्थ दिसंबर 2020 को, और इसमें स्टेट के लिए 21 दिसंबर 2020 को रहेगी। इसमें सेकंड राउंड counselling का जो शेड्यूल है 22 दिसंबर से लेके 30 दिसंबर ऑल इंडिया कोटा के लिए रहेगा और 31 दिसंबर से 7 जनवरी स्टेट के लिए रहेगा। Last date of joining all India के लिए नाइन्थ जनवरी 2020 होगी और स्टेट के लिए ट्वेल्थ जनवरी 21 होगी। इसके बाद में थर्ड राउंड या फिर जो मॉपअप राउंड होगा उसके लिए थर्टीन्थ जनवरी 21 से 20 जनवरी 21 तक होगी ऑल इंडिया कोटा के लिए। स्टेट के लिए थर्ड फरवरी से लेके एट्थ फरवरी 21 तक होगी। इसमें लास्ट डेट ज्वाइनिंग होगी थर्टी जनवरी 21 और फिफ्टींथ फरवरी 21 होगी स्टेट कोटा के लिए। इसके बाद में जो स्टेट के लिए सीटें ट्रांसफ़र होनी हैं वो फर्स्ट फरवरी 21 को हो जाएंगी, जो वैकेंट सीट होंगी। और इसमें लास्ट डेट एडमिशन की 28 फरवरी 2020 है ऑल इंडिया कोटा के लिए और स्टेट कोटा दोनों के लिए। तो इस प्रकार से ये शेड्यूल दिया गया है डबल ए ट्रिपल सी का और स्टेट का। इसके बाद में हम गाइडलाइन देखते हैं तो प्राइवेट जो कॉलेज हैं उनकी counselling जो 15 परसेंट की counselling है वो भी इस बार स्टेट करवाएगा। इससे पहले ये जो प्राइवेट कॉलेज हैं उनके 15 परसेंट सीटें हैं प्राइवेट सीट, उनकी counselling double A triple C द्वारा करवाई जाती थी, लेकिन इस बार स्टेट द्वारा करवाई जाएंगी। इसमें जो प्राइवेट कॉलेज हैं उनकी 15 परसेंट सीटें, ऑल इंडिया कोटा की जो सीटें हैं उनकी काउंसलिंग स्टेट ही करवाएगा। तो इसके लिए जो प्राइवेट सीटें हैं इन 15 परसेंट सीटों पर कोई इसमें डोमिसाइल का क्राइटेरिया नहीं रहेगा, ये डोमिसाइल फ्री सीट रहेंगी। यानी कि किसी भी स्टेट की 15 परसेंट प्राइवेट AYUSH की सीटें पर अदर स्टेट के कैंडिडेट एडमिशन ले सकते हैं। ये इस बार रूल में चेंज हुआ है थोड़ा सा प्राइवेट कॉलेज के लिए 15 परसेंट सीटों के लिए। बाकी जो 85 परसेंट सीटें हैं प्राइवेट सीट प्राइवेट कॉलेजों की, उन पर स्टेट के कैंडिडेट ही एडमिशन ले पाएंगे। तो ये इस बार रूल चेंज हुआ है। तो ये जानकारी थी AYUSH के रजिस्ट्रेशन के बारे में, एडमिशन के बारे में, काउंसलिंग के बारे में। बाकी आपको अगर जानकारी लेनी है तो इससे हमारी बुक से आप जानकारी ले सकते हैं। बुक में मैंने प्रीवियस ईयर की कट ऑफ वगैरह, सीट मैट्रिक्स, ट्यूशन फीस वगैरह सब के बारे में बताया गया है। उससे आपको जानकारी मिल जाएगी, आइडिया मिल जाएगा आपने कैसे काउंसलिंग में चॉइस फिल करनी है, उसमें आपको एक उनसे आइडिया मिल जाएगा। तो आप उस बुक को डाउनलोड कर सकते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं या हमारी website W W W dot chopra education dot com से भी AYUSH की बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें वेटनरी की काउंसलिंग के बारे में भी बताया गया है। हालांकि अभी वेटनरी की काउंसलिंग स्टार्ट नहीं हुई है, जैसे ही वो काउंसलिंग स्टार्ट होगी आपको इन्फॉर्म कर देंगे। इसके बाद में डबल ए ट्रिपल सी की वेबसाइट पर अभी इसका शेड्यूल आया नहीं है, जैसे ही इसका शेड्यूल आ जाएगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें। तो दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।